हमारे देश में हादसे और उससे होने वाली तबाही के मंजर आए दिन देखने को मिल जाते हैं। इन हादसों में सबसे ज्यादा यदि कोई प्रभावित होता है तो वे है आम जनमानस। जब भी कोई हादसा होता है तो कोई ना कोई परिवार तबाह जरूर होता है। हमारे देश में हादसे और उससे होने वाली तबाही के मंजर आए दिन देखने को मिल जाते हैं। इन हादसों में सबसे ज्यादा यदि कोई प्रभावित होता है तो वे है आम जनमानस। जब भी कोई हादसा होता है तो कोई ना कोई परिवार तबाह जरूर होता है। हाल दिनों में देश के विभिन्न इलाकों में हुए आग की वजह से हादसों में कई परिवार तबाह हो गए। बीते दिनों ठाणे जिले के dombivli में हुए अग्निकांड में भी कई परिवारों ने अपनों को खोया और अब उनके घर में सिर्फ मातम है। किसी के सिर से उसके पिता का साया उठ गया तो किसी की पत्नी के चले जाने से घर बर्बाद हो गया। किसी ने अपने भाई को खो दिया तो किसी की मांग का सिंदूर हमेशा के लिए मिट गया। dombivli एमआईडीसी के अमुदान कंपनी में हुए धमाके के बाद दर्जनों लोगों को अपनी जान गंवानी पड़ी और कई परिवार तबाह हो गए। कई ऐसे लोग हैं जो अपनों की तलाश में दर दर भटक रहे हैं, सरकार और प्रशासन से मदद की गुहार लगा रहे हैं। अब सिर्फ आंखों में आंसू है, चेहरे में बदहवासी है और नजरों में इंतजार। ऐसा ही एक जोंधले परिवार है जो इस अग्निकांड के बाद उस मोड़ पर आकर खड़ा हो गया है जहां उनके सामने सिर्फ और सिर्फ अंधेरा है। दरअसल बीते दिनों मनीषा जोंधले नाम की महिला बीते दिनों घटनास्थल पर पहुंची और अपने लापता पति की तलाश करने के लिए प्रशासन से गुहार लगाई। इसके बाद दमकल विभाग की टीम ने एक बार फिर मनीषा के पति की तलाश के लिए ऑपरेशन चलाया, लेकिन अभी तक उनका शव नहीं मिला है। मनीषा के पति चौकीदार का काम करते थे। उन्होंने प्रशासन से मांग की है कि उनके पति की तलाश की जाए। मनीषा की तीन बेटियां हैं, लेकिन घर के मुखिया के चले जाने से अब उसके सामने आजीविका चलाने के लिए सहारा नहीं रहा है।